प्यार अगर सच्चा हो और दिल में अगर जज्बा हो तो इंसान सात समंदर भी पार कर सकता है। आपने कई ऐसे किस्से सुने होंगे जिसमें अपने प्यार को पाने के लिए प्रेमी किसी भी तरह की रिस्क ले लेते हैं। लेकिन आज हम आपको एक ऐसी सच्ची दास्तान बताएँगे, एक ऐसे शख्स की जिसने वाकई असंभव से लगने वाले अफसाने को सच कर दिखाया। भारतीय मूल के स्वीडिश आर्टिस्ट डॉक्टर प्रद्युम्न कुमार महानंदिया, जिन्हें पीके इस नाम से भी बुलाया जाता है, अपनी स्वीडन में रहने वाली पत्नी से मिलने के लिए सेकंड हैंड साइकिल पर सवार होकर दिल्ली से स्वीडन का सफर पर निकल पड़े और रास्ते में आई कई परेशानियों का सामना कर स्वीडन पहुँचे भी। बॉलीवुड अभिनेत्री तापसी पन्नू ने अगर मजबूत संकल्प का कोई चेहरा होता के नाम से ये पोस्ट शेयर की है। प्रद्युम्न कुमार महानंदिया यानी कि पीके का जन्म उन्नीस सौ उनचास में ओडिशा के ढेकनाल में एक दलित परिवार में हुआ। स्कूल के दिनों में ही पीके को जातिवाद का सामना करना पड़ा, जिसकी याद उन्हें आज भी सताती है। पीके ने राजस्थान हाईकोर्ट में स्थापित मनु की मूर्ति हटाने के लिए कैंपेन को अपने ट्वीट हैंडल से सपोर्ट किया है। पीके को कला के क्षेत्र में शुरू से ही विशेष लगाव था, लेकिन सन 1971 में पीके जब आगे की पढ़ाई के लिए दिल्ली आ गए और यहाँ आर्ट कॉलेज में एडमिशन लिया, उनकी प्रतिभा यहाँ काफ़ी चमकी और उन्हें उनके पोर्ट्रेट्स के लिए दूर-दूर तक लोग जानने लगे। पढ़ाई के दौरान उन्होंने श्रीमती इंदिरा गांधी का चित्र बनाया, जिसकी बहुत प्रशंसा हुई और इस वजह से उन्हें कनॉट पैलेस पर बैठने की एक जगह मिल गई, जहाँ बैठकर वे लोगों के चित्र बनाने लगे। यही वो जगह थी कनॉट प्लेस। यहाँ उन्हें शर्लोट मिली। सन 1975 में स्वीडन की शर्लोट, जो लंदन में पढ़ रही थी, दिल्ली आई, वो भी केवल इसलिए ताकि वो पीके से अपना पोर्ट्रेट बनवा सके। दिसंबर 17 1975 का दिन था जब 19 साल की स्वीडिश लड़की शर्लोट उनके पास अपना चित्र बनवाने आई। शर्लोट पीके की सादगी पर दिल हार बैठी और पीके शर्लोट की खूबसूरती पर फिदा हो गए। दोनों ने अपने इस प्यार को नाम देने के लिए शादी कर ली, लेकिन शर्लोट को अपनी पढ़ाई पूरी करने लंदन वापस लौटना पड़ा।
शार्लोट ने पीके से साथ आने का अनुरोध किया तो पीके ने पढ़ाई पूरा कर लंदन आने की बात कही। शार्लोट ने कहा कि वो पीके के लिए फ्लाइट का टिकट भेजेगी, जिस पर पीके ने मना कर दिया। शार्लोट के वापस जाने के बाद दोनों पति पत्नी एक दूसरे को पत्र लिखते और अपने दिल की बात साझा करते। पीके ने टिकट लेने से मना तो कर दिया था, लेकिन लंदन जाने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे। ऐसे में उन्होंने इरादा मजबूत रखते हुए अपना सारा सामान बेच दिया और इससे जो पैसे मिले उससे एक सेकंड हैंड साइकिल खरीदी और उसके क्रेल पर अपनी पेंटिंग्स और ब्रश रखकर निकल पड़े स्वीडन के सफ़र पर। हम सफ़र से मिलने के लिए इस सफ़र में पीके को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन वो हारे नहीं और ना ही थके, ना ही रुके। सफ़र में कई दिनों तक उन्हें एकदम फाका ही करना पड़ा और कई बार तो साइकिल ने भी चलने से मानो इनकार कर दिया, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। पीके दिल्ली से अमृतसर पहुंचे, यहां से अफगानिस्तान, वहां से Iran, Turkey, Bulgaria, Yugoslavia, Germany, Austria और डेनमार्क होते हुए वो स्वीडन पहुंचे। लेकिन अभी हम सफर से मुलाकात में कुछ वक्त था। पीके साइकिल से स्वीडन के शहर गॉटनबर्ग पहुंचे, लेकिन उन्हें शार्लोट से पहले इमिग्रेशन ऑफिसर से मुखातिब होना पड़ा। दरअसल शार्लोट एक रॉयल फैमिली से ताल्लुक रखती थी और ऐसे मौके में पीके को देखकर और उनकी बातों पर यकीन करना किसी के लिए भी बिल्कुल मुमकिन नहीं था। ऐसे में पीके ने अधिकारियों को अपनी शादी की तस्वीरें दिखाई, जिसके बाद वो शार्लोट से मिल पाए। आज पीके और शार्लोट की शादी को 40 साल बीत चुके हैं और ये कपल दो बच्चों के माता-पिता भी है। पीके यानी कि डॉक्टर प्रद्युम्न कुमार महानंदिया अब भारतीय उड़िया कल्चरल एम्बेसडर के तौर पर स्वीडन में काम करते हैं और उनका गांव, जहां उन्हें अछूत माना जाता था, आज उनका अलग रुतबा है। पीके ने भले ही जीवन में ऊंचाई हासिल कर ली हो, लेकिन आज भी वो सामाजिक मुद्दों पर अपनी बेबाक राय रखते हैं। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के एनिहिलेशन कास्ट इस पुस्तक से भी वो काफी प्रभावित हैं। बाबा साहेब को अभिवादन करने के लिए उन्होंने अपने फेसबुक पोस्ट पर एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का पोस्टर पोस्ट किया है। भारत में महिलाओं तथा दलितों पर हो रहे अत्याचारों पर भी वे चिंतित होते हैं। फेसबुक के माध्यम से अपनी भावनाएं व्यक्त करते हैं। पीके भारत के सभी नागरिकों के लिए, विशेषतः प्रेमी युगलों के लिए तो एक प्रेरणा स्रोत है।